अलो एवरिवन वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल तो गाइज आज की जो वीडियो रहने वाली है वो रहने वाली है हमारी आइटन नियॉस पे जो की एक फेसलिफ्टेड वर्जिन जो की एक निया रिफ्रेश वर्जिन हमें ग्रैंड आइटन के बाद देखने को मिला तो आज की हमारी वीडियो वो टोटल इस पे रहने वाली है इसमें हम आपको एक ओवर व्यू देंगे गाड़ी का गाड़ी के पॉजिटिव से बताइगे लास्ट में एक आपको किंग्लियूजन दी जाएगी ताकि आप गाड़ी के बारे में जान सकें और जान सकें कि य साथ आपकी ग्रोथ के लिए अच्छर है क्योंकि हमारा कंटेंट कहीं आपको एल्प करेंगा और आपकी सुब्सक्रिप्शन कहीं हमें हमें करेंगी एक मॉटिवेशन की फिलिंग देगी तो गाइस बिना समय कोब बात क्यों करते हैं वीडियो को शुरू तो जो ग्रेंड आइटन नियॉस है उसकी पहले सेल्स फिगर्स की बात करेंजाओंगा वो रहती है साथ से आठ हजार यूनिट्स पर मंत की सेल इसकी रहती ही रहती है और यह काफी जादा एक बैतरीन प्रोड़क्ट है हुंडाई के दोबारा हुंडाई का प्रोड़क्ट ह है तो ऑविशली हुंडाई जाना जाता है अपने इंटीर क्वालिटी के लिए इंटीर क्वालिटी पर भी बहुत बात करेंगे आजम तो गाइस अब मैं इसमें बात करेंगे इसमें आपको पेट्रोल में पांच मॉडल्स देखने को मिलते हैं मैनूल ट्रांसमिशन के अब बात करूंगा इसमें आपको 2 ब्रुमोडली मॉडलन गवर मिलेंगे वह बात करों डीजल की दीजल में मिलेगे और एक ए-μαटी में आपको में मेगना एस्टर और एमटी में रहेगा इसमें स्पोर्ट्स तो यह थे इसके सारे मॉडल्स जो आइटन याउस में आपको देखने को मिलते हैं अब बात करेंगे इंजिन ऑप्षिन्स की तो बहले पैट्रोल मैनूल की बात करें तो इसमें 1.2 लीटर का कैपा पैट्रोल इंजिन आपको देखने जो फिगर्स हैं जो आपको देखने को मिलेंगी साथी साथ यह 4-cylinder इंजिन है और इसकी माइलेज रहेगी वह रहेगी 20.7 kmpl की और जो एम्टी वेरेंट है पेट्रोल के सेम इंजिन के साथ इनकी भी आपको जो स्पेक्स हैं यह सेम ही देखने को मिलेंगे बात करूंगा इसकी माइलेज होगी वह रहेगी 20.7 kmpl केजी तो गाइस यह था cng का अब बात करूंगा डीजल की मैनूल ट्रांस्मिशन की तो वह रहेगा 1.2L U-2 CRDI का वही इंजिन जो आपको पहले देखने को मिलता था जो पर्दूस करता है 74 बह्प की पावर 191Nm का शांदा टॉक यह रहने वाला है 30 Cylinder और साथ ही साथ में इसकी माइलेज रहेगी 25.1 kmpl और डीजल EMT में भी इसके सेम स्पेक्स रहने वाले हैं तो गाइस अब जो लास्ट इंजन अमारे पास बच गया वह काफी एक शांदार इंजन हुआ है 1.0L Turbo GDI इंजन जो कि काफी एक बैतरीन इंजन है जो हिंडाय की द्वारा इंटर्ड्यूस किया गया यह पर्ड्यूस करता है 99 BHP की पावर एट 172 Nm का टॉक यह रहेगा आपका 30 Cylinder इंजन और इसकी माइलेज रहने वाली है 20.3 kmpl अब आपको इसका एक डाइमेंशनल ओर्वीव देदू तो बेसिकली मैं बात करूंगा इसमें टॉप मॉड वी क्योंकि जो भी गाड़ी का में रिव्यू करता हूं तो मैं इंटीर की तो इंटीर में आपको ड्यूल टॉन डैश्मन मिलने वाला है साथी साथ उसमें आपको ग्लॉसी ब्लैक इंसर्ट देखने को मिलेंगे जो कि एक काफी प्रीम अब बाकेट फील देते हैं गाड़ी को इंटीर की तोर से और उसके बाद आपको गेर लिवर पे ग प्रीट डिस्टेंस तु एम्टी एवरेज फ्यूल कंजप्शन इंस्टेंट इंस फ्यूल कंजप्शन एवरेज वहीकल स्पीड लैप्स टाइम सब्स रिमाइंडर साथी साथ में इसमें आपको देखने को मिलेंगे रियर सीट हैड्रेस भी अब बात करूंगा एक्स्टी आपको एक्स्टीर से देखने को मिलेंगे अब गाइस बात करने चाहूंगा comfort and convenience के perspective से तो सबसे पहले आपको इसमें 8 इंचिस का टेस्क्रीन प्रोटेंमेंट सिस्टम देखने को मिलेगा चार स्पीकर के साथ जिसमें आपको Android Auto, Apple CarPlay, GPS, Navigation, USB, EM, FM के साथ Bluetooth का function आपको देख आपको इको कोटिंग देखने को मिलेगी साथी साथ गेज इफ्ट इंडिकेटर देखने को मिलेगा बैट्टी सेवर देखने को मिलेगा Hyundai की iBlue app भी आपको इसमें मिलने वाली है साथी साथ आपको smart entry मिलेगी रेर इसी ducts मिलेंगे Tilt steering मिलेगा, steering mounted controls मिलेंगे, adjustable driver seat मिलेगी, push ignition मिलेगा, parking sensors तक मिलेंगे और साथी साथ में front cup holders और front और rear में आपको door bottle holders देखने को मिलेंगे और सबसे शांदार चीज़ जो मेरे को इस गाड़ी के लगी, वो रही आपके convenience के साथ से wireless charging भी आपको इसमें देखने को मिलेगी अब guys बात करने चाहूंगा safety की, तो safety में आपको सबसे पहले मिलेंगे speed sensing, auto door locks, two airbags, driver and core driver, ABS, EBD, immobilizer, child safety locks, front and rear fog lamps, wiper with washer उसके साथ ही आपको reverse camera देखने को मिलेगा, और जो safety में मुझे सबसे अच्छा safety perspective point of view में जो एक अच्छा safety feature कहा लें, वो मुझे लगा impact sensing auto door unlock, जी हाँ, जब आपकी गाड़ी किसी चीज़ से टकराएगी, कोई impact को जे लेगी, तो automatically आपके door unlock हो जाएगे आपको कोई उस ताइम पे अगर collision के टाइम आप हड़ बड़ा हड में आपसे unlock नहीं होते हैं, कुछ नहीं होते हैं, तो automatically गाड़ी कर देगी, तो ये मुझे काफी एक अच्छा safety feature लगा इस गाड़ी का, तो guys बात करूँगा गाड़ी के positives की, तो वो रहने वाले है कि साथ में Hyundai का service network की एक positive feature में इसका कहना चाहूंगा, वो आपको एक इसमें मिलने वाला है, साथ ही साथ में इसके silent engines जो Hyundai जानी जाती है, आपने silent engines के लिए और interior quality के लिए, तो उन दोनों का कोई match नहीं कर सकता, तो ये थे गाड़ी के positives, अब बात करूँगा negative, तो आपको automatic transmission diesel में कोई top variant देखने को नहीं मिलेगा, ये मुझे इसका थोड़ा सा negative मिला, जैसे आपको से sports में AT option देखने को मिलेगा, दूसरा इसका थोड़ा steering feedback का हमेशा Hyundai का शुरू से issues रहा है, maximum हर कार में आपको देखने को मिलेगा, steering feedback थोड़ा सा low रहता है, हमेशा गाड़ेगा, तो इस चीज़ पर Hyundai को जरूर काम करना चाहिए, तीसरा जो मैं कहना चाहूंगा, जो आपको इसके suspensions है, वो काफी जादा soft मिलेंगे, front से तो चलो अच्छी तरह damping कर लेता है suspension, लेकिन customers की complaint यह है, कि जो rare suspension है गाड़ी के, वो बहुत ही जादा bouncy feel होते है, जब आप एक highway पर रा तो guys, यह था गाड़ी का overview, जिसमें आपने आपको positives, negatives, हर एक चीज़ कवर कर ली, तो guys, अब बात करना चाहूंगा, कि कौन इस गाड़ी को prefer करे और को नहीं करे, जी हाँ, जिनोंने CT driving में more leisure, जिन को चाहिए, जो CT driving ज़ादा करते हैं, जो age आदमी है, साथ ही साथ में, ज जोड़ी छोटी विकल जाते हैं, compact CT में, अब पार्केट, थीम के साथ, वो बंदे इस गाड़ी को अराम से ले सकते हैं, क्योंकि उनके लिए गाड़ी काफी ज़दा, एक तो safety purpose से भी इच्छी है, दूसरा गाड़ी feature wise भी fully loaded मिलेगे आपको, तीसरा Hyundai का service network तो आपके साथ बंद आया होगा, वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और जादे से जादे हमारे चैनल को प्यार दें, till then, take care, good bye, जाहिंत,